हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका Navodit Study में। आज के लेसन में हम बात करने वाले हैं Public Safety Act यानी सार्वजनिक सुरक्षा अधिनियम। ठीक है, ये हमारा अभी current affairs के अंतर्गत जो टॉपिक चल रहे हैं उनके उनके अंतर्गत है और इसके पहले भी मैंने कई टॉपिक बनाए हैं तो आप उनको भी देखिए। तो चलिए शुरू करें। तो सबसे पहले बात करें कि जो ये सार्वजनिक सेफ्टी एक्ट सुरक्षा अधिनियम है ये चर्चा में क्यों था। ठीक है, तो जम्मू कश्मीर के जो पूर्व मुख्यमंत्री हैं फारूक अब्दुल्ला, उनको राज्य प्रशासन ने सार्वजनिक सुरक्षा अधिनियम के तहत बंदी बना लिया है। ठीक है, ये है इसका न्यूज में होने का कारण। तो आपको ध्यान रखना है कि कहाँ की न्यूज़ है, जम्मू कश्मीर से संबंधित है और फारूक अब्दुल्ला को जो बंदी बनाया गया है उससे संबंधित है। यह अधिनियम राज्य प्रशासन को अधिकार देता है कि वह किसी भी व्यक्ति को बिना मुकदमा के दो वर्षों के लिए जेल में रख सकता है। ओके, यानी कि नॉर्मल केस क्या है, सिंपल सा है कि यदि यदि हमें लगता है कि किसी से व्यवस्था, राज्य प्रशासन की कानून व्यवस्था बिगड़ सकती है तो हम उसको बंदी बना सकते हैं दो वर्षों के लिए। ये प्रावधान है इस कानून के अंतर्गत जिसमें इनको गिरफ्तार किया गया है। ठीक है, तो अगला देखते हैं कि क्या है सार्वजनिक सुरक्षा अधिनियम, यानी इसमें क्या प्रावधान किए गए हैं और ये आया क्यों, इन सब पे बात करेंगे। तो सुरक्षा कारणों से, ठीक है, सुरक्षा कारणों से किसी भी व्यक्ति को दो साल तक नज़रबंद कर सकते हैं, इसमें प्रावधान किया गया है। सबसे पहले कब आया थे, 1978 में आया था और इसका इसको जो लाने वाले थे शेख मोहम्मद अब्दुल्ला, जो उस समय मुख्यमंत्री थे जम्मू कश्मीर के। और जो इस एक्ट को उस समय लाया गया था उसका उद्देश्य क्या था कि जो लकड़ी तस्करी हो रही थी उनको रोकना था। ओके, और यह कानून सरकार को अधिकार देता है कि वह ऐसे किसी भी व्यक्ति को हिरासत में रख सकता है जो सुरक्षा व्यवस्था के लिए खतरा हो। यानी कुल मिला के वो इसी पर्पज के लिए आया था कि सुरक्षा बनी रहे, क्योंकि आप देख रहे हैं कि वहाँ अब कितना आतंकवाद, अलगाववाद, इन सब समस्याओं से निपटने के लिए, ताकि यदि कहीं किसी से कानून व्यवस्था को नुकसान होने के, गड़बड़ होने के चांस हो तो पहले ही उसको गिरफ्तार कर लो, यही पर्पज है इसका। ठीक है, यह कानून सरकार को 18 वर्ष से कम उम्र के किसी भी व्यक्ति को मुकदमा चलाए बिना दो साल की अवधि के लिए गिरफ्तार करने का अधिकार देता है। तो आपको ये ध्यान रखना है। तो यदि हम बात करें कि 1990 के दशक में जब राज्य में बहुत ज़्यादा आतंकवाद, उग्रवाद हो रहा था, ओके, तो उस समय जो उस समय के दंगाई थे उनको क्या गिरफ्तार करना और सार्वजनिक सुरक्षा अधिनियम का प्रयोग करके काफ़ी स्तर पे मतलब इसका प्रयोग हुआ 1990 के आसपास। ओके, तो आप समझ गए उस समय उग्रवाद जो बढ़ रहा था उसको रोकने के लिए इस अधिनियम का कई बार प्रयोग किया गया, जैसे 2016 में हुआ, कब, जब हिजबुल मुजाहिदीन के आतंकी बुरहान वानी को गिरफ्तार, बुरहान वानी का आपने नाम सुना होगा, ये जब सेना ने इसे मारा था तो काफ़ी घाटी में काफ़ी दिनों तक वहाँ पे दंगे हो रहे थे, तो उस समय भी इसका उपयोग किया गया। तो प्रदर्शनकारियों को public safety act के तहत जो गिरफ्तार किया गया उनकी संख्या लगभग 550 थी। तो इस तरह से इसका समय समय पर उपयोग किया उपयोग किया गया है ताकि घाटी की शांति व्यवस्था को बनाए रखा जाए। ओके, अगला हम देखें कि यह जो अधिनियम है राष्ट्रीय सुरक्षा अधिनियम के समान ही है, क्योंकि इसका पर्पज क्या है, सुरक्षा से ही संबंधित है इसका। इससे क्या होगा कि राज्य सरकारों द्वारा नज़रबंदी किया जा रहा है, जो कि आपको समझ में आ गया। इस अधिनियम की प्रकृति दंडात्मक निरोध यानी पुनि पुनिटेटिव डिटेंशन। देखिए दो तरह का, एक होता है पुनिटेटिव और एक होता है आप किसी को क्या कर रहे हो, इसमें मतलब इसका मतलब आप दंड देने के लिए किसी को, जैसे किसी ने कोई अपराध किया, न्यायालय उसको सजा सुनाता है तो उसको सजा के रूप में यानी दंड देने के लिए गिरफ्तार किया। और एक होता है निरोधात्मक, हिंदी में बोलते हैं निरोधात्मक, इसका मतलब है उसको आप दंड देने के लिए गिरफ्तार नहीं कर रहे हैं, ठीक है, उसको आप गिरफ्तार इसलिए कर रहे हैं कि ताकि आने वाले समय में उसके द्वारा कानून व्यवस्था का जो है भंग ना की जाए। तो जो public safety act है ये दंडात्मक निरोध नहीं है, ठीक है, ये कंट्रोल मेजर के पर्पज से किया जाता है, दंड देने के उद्देश्य से नहीं किया जाता, यानी किसी भी तरह का मुकदमा नहीं चलाया जाएगा जिस व्यक्ति को गिरफ्तार किया गया है इस अधिनियम के तहत। आपको ये बात ध्यान रखना है। यह अधिनियम मात्र संभागीय आयुक्त यानी डिविजनल कमिश्नर या डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट डीएम जिसे हम बोलते हैं द्वारा पारित प्रशासनिक आदेश से लागू हो जाता है और किसी व्यक्ति को गिरफ्तार करने का आदेश देके उसको गिरफ्तार कर लिया जाता है। तो आपको ये ध्यान रखना है। अब जिस व्यक्ति को public safety act के तहत गिरफ्तार किया गया है उसको क्या अधिकार है, उसको क्या संवैधानिक अधिकार दिए गए हैं, उनके बारे में यदि हम बात करें तो हिरासत में लिए गए व्यक्ति को जो संवैधानिक अधिकार हैं उसमें आपको ध्यान देना है कि उसको, उस व्यक्ति को किसी भी तरह के मुकदमा, अभियोजन या अन्य किसी भी कानूनी कार्रवाई का सामना नहीं करना पड़ेगा। सिर्फ गिरफ्तार इसलिए किया गया है कि अब जैसे 370 को जम्मू कश्मीर से हटाया गया तो जो वहाँ के अलगाववादी नेता थे, जो वहाँ आतंकवाद को फैला रहे थे, वो क्या करने लगे, जनता को भड़काने लगे इंटरनेट के माध्यम से, सभाएं करने के माध्यम से, ट्वीट करके। तो इन लोगों को कंट्रोल कर लो आप पहले से। यदि आप इनको कंट्रोल कर लोगे तो सामान्य जनता वहाँ पे नहीं कुछ कर रही, जो भड़काऊ काम कर रहे हैं वो कुछ ही वर्ग हैं, आप उनको कंट्रोल करिए। तो उसी पर्पज से इस एक्ट, public safety act के तहत इनको गिरफ्तार कर लिया गया ताकि ये जनता को भड़काए ना और वहाँ पे शांति व्यवस्था आराम से कायम हो सके। ठीक है, तो आपको ध्यान देना है। इस अधिनियम के तहत जब किसी व्यक्ति को गिरफ्तार किया जाता है तो गिरफ्तारी के पाँच दिनों के भीतर जो डीएम उसे लिखित रूप में हिरासत के कारणों को सूचित करता है और यदि किसी परिस्थितियों में नहीं कर पाता तो दस दिन भी हो सकता है, पाँच दिन की जगह, कि उसको गिरफ्तार क्यों किया गया है इससे संबंधित कारण बताने बताने पड़ेंगे।
डीएम गिरफ्तार या नज़रबंदी का आदेश सलाहकार बोर्ड के सक्षम प्रस्तुत करेगा। जो सलाहकार बोर्ड बनाया जाएगा उसको बत, उस बोर्ड को बताएगा डीएम कि क्यों गिरफ्तार किया गया है, क्या कारण थे। इस बोर्ड में जो सलाहकार बोर्ड होगा एक अध्यक्ष होगा और तीन सदस्य होंगे। जब सलाहकारी बोर्ड को लगेगा कि हाँ उचित कारणों से इसको गिरफ्तार किया गया और इसकी ज़रूरत थी कानून व्यवस्था बनाए रखने के लिए, किसी भी तरह की आपराधिक गतिविधियों को, आतंकवाद को, अलगाववाद को रोकने के लिए इसकी आवश्यकता थी गिरफ्तारी की, तो वो क्या करेगा, सलाहकारी बोर्ड जो बनाया गया है वो आठ हफ्तों के भीतर अपनी रिपोर्ट राज्य को देगा और राज्य फिर उसको और डिसीजन करेगा कि हाँ उचित गिरफ्तारी है, इसको कितने दिनों तक रखना है, नहीं रखना है। ठीक है, तो इस तरह से पूरी प्रोसेस प्रोसेस होगी जिस भी व्यक्ति को इस कानून के तहत गिरफ्तार किया जाता है, तो आपको ध्यान रखना है। ठीक है, अगला देखते हैं हम कि ओके लेसन कंप्लीट हुआ तो इतना ही था जिसमें मैंने क्या डिस्कस किया कि इस अधिनियम के तहत क्या प्रावधान किए गए हैं और ये अधिनियम का पर्पज क्या है। तो कभी यदि मल्टीपल चॉइस वगैरह में क्वेश्चन आता है तो आपको इतना याद रखना चाहिए कि सार्वजनिक सुरक्षा अधिनियम सिर्फ नाम से ही क्लियर है कि इस पब्लिक डोमेन में सेफ्टी के पर्पज से यदि कानून व्यवस्था, एकता, अखंडता, आतंकवाद फैलने का डर, इन सबको खतरा है, इन सब वजह से किसी राज्य को या देश को खतरा है, तो ऐसे कानून लाए जाते हैं और गिरफ्तार उस घटना के या उस व्यक्ति के द्वारा जो घटना की जाने की संभावना है उस घटना करने के पहले उस व्यक्ति को गिरफ्तार कर लेना इसका उद्देश्य होता है। ठीक है, तो ये लेसन कंप्लीट हुआ। आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ सकते हैं, Navodit Study फेसबुक पेज भी है Navodit Study, और आप इस तरह के और भी सब्जेक्ट में मैंने लेसन बनाए तो आप उनको देखिए, साथ ही आप शेयर करिए, लाइक करिए, कमेंट करिए। Okay, thank you.